नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे भारत के सबसे बड़े बस बॉडी बिल्डर यानी कि S M Kanappa automobile Bangalore के बारे में। इस कंपनी को आप प्रकाश नाम से भी जानते होंगे। इस कंपनी की शुरुआत 1968 में बेंगलोर कर्नाटक में हुई थी। उस समय में भारत में बहुत ही कम बस बॉडी बिल्डर्स हुआ करते थे और उनमें से एक है प्रकाश। इस कंपनी ने 1969 में यानी कि अपनी शुरुआत से एक साल बाद पहली बस डेवलप की, जिसका नाम था M V T L C V type. ये एक सिंगल डोर मिनी बस थी। इसके बाद 1972 में यानी कि तीन साल बाद इन्होंने एक अपनी नई बस लॉन्च की जो थी सिटी बस। उस समय में बड़े-बड़े शहरों में ही बसें चलती थी, छोटे-छोटे गांवों तक उस समय में बसेस नहीं चला करती थी। इस बस के लॉन्च के 9 साल बाद 1981 में इन्होंने अपनी तीसरी बस लॉन्च की जो इंटरसिटी बस थी। इंटरसिटी सेगमेंट में ये इनका पहला मॉडल था और इसके बाद यानी कि 1986 में पाँच साल बाद इन्होंने अपनी पहली एक्सपोर्ट बस लॉन्च की जो श्रीलंका जैसे देशों में एक्सपोर्ट की जाती थी। इसके बाद दोस्तों 1988 में प्रकाश मॉडल आया जो ऑफिशियली प्रकाश के नाम के साथ आने लगा था। प्रकाश मॉडल की सफलता के बाद इन्होंने प्रकाश मॉडल 2 भी लॉन्च किया उसी सेम ईयर में और इसे भी काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला, क्योंकि दोस्तों ये जो मॉडल है आपने सूर्यवंशी मूवी में ज़रूर देखा होगा। उस समय में इनका जो डिज़ाइन था वो बहुत सारे बस बॉडी बिल्डर्स कॉपी करते थे और आज के समय में भी बहुत सारे बस बॉडी बिल्डर इनकी डिज़ाइन को ही कॉपी करते हैं। इसके बाद 1991 में हाईटेक बॉडी लॉन्च हुई जो स्पेशली हम कहें तो आज के ज़माने की बॉडी थी और उस ज़माने के हिसाब से काफ़ी एडवांस बॉडी थी। इसके चार साल बाद यानी कि 1995 में प्रकाश 7000 और प्रकाश 8000 बसेस को इन्होंने लॉन्च किया जो खासकर इंटरसिटी लग्जरी सेगमेंट की गाड़ियाँ थी। ये काफ़ी बेहतरीन बस हुआ करती थी और इनका मॉडल नेम था पी सेवन थाउजेंड और पी एट थाउजेंड। इसके बाद 1999 में यानी कि चार साल बाद Prakash 5000 luxury bus launch हुई। ये एक लग्जरी डीलक्स बस थी। प्रकाश कंपनी की सीटर बसेस का सेल काफ़ी अच्छा हो रहा था और साल 2003 में इन्होंने प्रकाश 6000 लग्जरी बस को लॉन्च किया। ये भी एक सीटर लग्जरी बस थी। इसके बाद साल 2004 में इन्होंने अपनी पहली स्लीपर बस प्रकाश 8000 को लॉन्च किया और इस बस को सबसे पहले वीआरएल लॉजिस्टिक ने खरीदा था। इसके दो साल बाद इन्होंने Prakash 8000 बीएमआर सीटर बस को लॉन्च किया और साल 2007 में इन्होंने Prakash 8000 बीएमआर क्लासिक प्लस को लॉन्च किया जो एक एसी सीटर बस थी। 2007 के बाद इस कंपनी ने 2010 तक एक भी बस को लॉन्च नहीं किया, पर जब ये 2010 में वापस आए तो इन्होंने अपने एक ऐसे प्रोडक्ट को कस्टमर के सामने रख दिया जो कस्टमर बिल्कुल भी मना नहीं कर पाया, क्योंकि इसका नाम था prakash zedon.
अगर मैं बात कर लूँ स्पेशली केरला स्टेट की, तो केरला राज्य में 10 में से 8 टूरिस्ट बस आपको prakash zedon दिखेगी, क्योंकि ये बस उतनी पॉपुलर है और आज भी इसका मार्केट होल्ड उतना ही है। बाद साल 2012 में इन्होंने multi axle sleeper bus convert की, यानी कि जो बस मर्सिडीज बेंज की तरफ से बनकर आती थी उसे इन्होंने स्लीपर बस में कन्वर्ट किया। इसके एक साल बाद यानी कि साल 2013 में इन्होंने अशोक लीलैंड कंपनी के लग्जरा रियर इंजन बस चेसिस पर अपने प्रकाश 8000 को लॉन्च किया, जो वोल्वो बसेस को कड़ी टक्कर दे सकती थी। इसके बाद साल 2014 में बीएमआर स्लीपर बस को लॉन्च किया गया। ये वही बसेस है जो पहले सीटर में लॉन्च की थी, अब इन्होंने इस बस को स्लीपर में भी लॉन्च कर दिया था। इसके बाद साल 2015 में BB Maxima rear engine bus को लॉन्च किया, जो सीटर और स्लीपर सेगमेंट में आया करती थी। अब prakash bus का बस बॉडी बिल्डिंग एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़ चुका था और इसी के चलते इन्होंने बस कोड टाइप अप्रूवल सर्टिफिकेशन को अचीव कर लिया था साल 2016 में। इसके एक साल बाद इन्होंने अपने प्रीमियम प्रोडक्ट prakash capella को लॉन्च किया, जो एक स्लीपर बस थी। ये बस भारत बेंज की 1623 चेसिस पर बेस्ड थी और बहुत सारे ऑपरेटर जो आज भारत बेंज की चेसिस खरीदते हैं वो इसी पर यही बॉडी बनाते हैं। इस बस के इंटीरियर से लेकर एक्सटीरियर तक काफ़ी बेहतरीन काम प्रकाश ने किया था और ये बस मेरी पर्सनल फेवरेट है। इसी के साथ साथ इसी साल में इन्होंने प्रकाश सेलेस्टे को भी लॉन्च किया था, जो वोल्वो मल्टी एक्सल चेसिस पर बेस्ड थी। दोस्तों, उस समय में वोल्वो कंपनी स्लीपर बसेस नहीं बनाती थी, इसी के चलते वोल्वो कंपनी ने प्रकाश के साथ टाइप किया और इन्होंने सेलेस्टे मल्टी एक्सल स्लीपर बस को लॉन्च किया। ये बस दिखने के साथ साथ फीचर्स में काफ़ी दमदार थी और इसमें आपको वोल्वो का ही प्रीमियम लुक देखने को मिलता था। prakash capella और प्रकाश सेलेस्टे सक्सेसफुल हो गई थी मार्केट में और इसी के चलते इन्होंने अपने third premium product Prakash Vega को साल 2018 में लॉन्च किया। दोस्तों, इस बस ने भी प्रकाश कंपनी को काफ़ी अच्छी तरक्की दी और साथ ही साथ साल 2019 के एंड में इन्होंने प्रकाश अस्त्रा को लॉन्च किया, जो भारत बेंज की 917 चेसिस पर बेस्ड थी। पर दोस्तों, आप जानते हैं प्रकाश कंपनी की कुछ बसेस को जेड नाम से बुलाया जाता है, जैसे कि Z on, Z Vega, Z Astra, Z Capella. ऐसा क्यों कहते हैं वो आपको बताता हूँ। जब प्रकाश कंपनी कोई बस बनाती है जैसे कि जेडॉन, अस्त्रा, वेगा, कपेला, तो ये जो बसेस है वो पूरे भारत में चलती है। पर जब वो बसेस केरला राज्य में आती है तब उन बसेस को मॉडिफाई किया जाता है, क्योंकि केरला राज्य में टूरिस्ट बसेस का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है और वहाँ पर इन बसेस को बहुत ज़बरदस्त तरीके से पेंट किया जाता है, उस पर काफ़ी दमदार ग्राफिक्स की जाती है। साथ ही साथ इंटीरियर डेकोरेशन से लेकर म्यूजिक सिस्टम, लाइट्स पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और एक चलता फिरता डिस्को भी उस बस को हम कह सकते हैं। इस लेवल का उस बस को मॉडिफाई किया जाता है। इसी मॉडिफाइड बस के मॉडल नेम के आगे लोग जेड लगाते हैं और वो बस बन जाती है Z Vega, Z Astra, Z Capella और Zedon. Prakash company intercity bus के साथ साथ school bus, camping van, blood donation van और बहुत सारे टाइप के प्रोडक्ट बनाती है जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद हो सकते हैं। इस कंपनी की बसेस बेंगलोर में बनती है।
इनके पास एट एकर्स का बहुत बड़ा वर्कशॉप है, जहां पर पर मंथ 300 से भी ज़्यादा बसेस बनती है और इनके पास सीटर से लेकर स्लीपर तक आपको हर तरह की वैरायटी मिल जाती है। बस बॉडी बिल्डिंग की प्राइस की बात करें तो स्लीपर बस बनाने के लिए 20 लाख रुपए से लेकर 25 लाख रुपए तक खर्चा आता है, पर ये डिपेंड करता है कि आप उसमें कितने फीचर्स ऐड करते हैं। साथ ही साथ अगर आप इनके पास सीटर बस बनाते हैं तो उसकी bus body building cost almost 18 lakh रुपए से लेकर 23 लाख रुपए तक जाती है। और दोस्तों, ये सिर्फ बस बॉडी बिल्डिंग की प्राइस है, इसमें चेसिस की कीमत ऐड मैंने नहीं की है, क्योंकि अगर आप इसमें चेसिस की प्राइस इंक्लूड करते हैं तो टोटल बस की कीमत ऑलमोस्ट 50 लाख रुपए से ज़्यादा निकल जाती है। कंपनी की प्रोफाइल तो आपने जान ली, अब जानते हैं इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बारे में। इस कंपनी के चेयरमैन है मिस्टर सी के नरोत्तम सर और इस कंपनी के वाइस चेयरमैन है Bharat Narang sir. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें सपोर्ट जरूर कर सकते हैं। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।